हेलो दोस्तों, मैं हूं संदीप और आप देख रहे हैं Right to Know. आज की वीडियो में हम जानेंगे कि कैसे आधार कार्ड से यूएएन नंबर को लिंक कर सकते हैं और अगर अभी तक आपने अपना यूएएन एक्टिवेट नहीं किया है तो आप आई बटन पर क्लिक करके उस वीडियो की जानकारी ले सकते हैं। उसके बाद ही आप अपना यूएएन आधार कार्ड से लिंक करवा सकते हैं। आधार से यूएएन को लिंक करवाने के वैसे तो कई तरीके हैं। आप उमंग एप्लीकेशन में जाके केवाईसी सीडिंग ऑप्शन में जाएं और अपना यूएएन आधार कार्ड से लिंक करवाएं और आपका एम्प्लॉयर भी इसे खुद कर सकता है। बट आपको ये चीज़ खुद कैसे करनी है जानेंगे मेरे साथ इस वीडियो में। और आधार कार्ड से यूएएन का लिंक करवाना इसीलिए ज़रूरी है क्योंकि अगर इन फ्यूचर आप अपने पीएफ विड्रॉल करते हैं तो आपका यूएएन का आधार कार्ड से लिंक होना बहुत ज़रूरी है, नहीं तो आप अपना पीएफ विड्रॉल या पीएफ बैलेंस जो है वो आप विड्रॉल नहीं कर सकते हैं। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप सभी लोगों से रिक्वेस्ट है कि जो भी चैनल पर नया है चैनल को Subscribe करिए ताकि आपको इस तरीके की वीडियो के नोटिफिकेशन टाइम टू टाइम मिलते रहें। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। हमें सबसे पहले जाना है अपने पीसी के वेब ब्राउज़र पर और जहां हमें टाइप करना है ई के वाई सी पोर्टल। आप देख सकते हैं जैसे ही आप इसे यहाँ पर क्लिक करते हैं आपको सबसे पहला जो ऑप्शन मिलता है हमें उस पर क्लिक करना है। आपके सामने यहाँ पर मेन पेज ओपन हो जाता है। आप देखेंगे राइट साइड में आपको सबसे लोअर में एक ऑप्शन मिलता है link uan Aadhar card, तो हमें यहाँ पर क्लिक करना है और जैसे ही हम यहाँ पर क्लिक करेंगे हमारा यहाँ पर अनदर पेज ओपन हो जाएगा जहाँ पर हमें अपना यूएएन नंबर टाइप करना है। जैसे ही हम यहाँ पर अपना यूएएन नंबर टाइप करते हैं मोबाइल नंबर जो है हमारा ऑटोमेटिक यहाँ पर आ जाएगा और हमें यहाँ पर करना है जनरेट ओटीपी। उसके बाद हमारा जो आधार कार्ड से रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर है वहाँ पर ओटीपी चला जाएगा और हमारा जो ओटीपी है वो हमें यहाँ पर कंफर्म ओटीपी की जगह पर फिलअप कर देना है। आप देख सकते हैं यहाँ पर जेंडर वो है बाय डिफ़ॉल्ट आ रहा है और हम यहाँ पर फ़िलहाल अपना ओटीपी फिलअप करते हैं। उसके बाद हम आ, नीचे जाएंगे और अपना यहाँ पर आधार कार्ड नंबर फिलअप करेंगे।
उसके बाद हमें आधार कार्ड वेरिफिकेशन के दो ऑप्शंस मिल जाते हैं, यूजिंग मोबाइल फ़ोन और यूजिंग बायोमेट्रिक। तो हमें यहाँ पर यूजिंग मोबाइल करना है और उसके बाद इमेज में जो कैप्चर शो हो रहा है वो हमें एज इट इज़ यहाँ पर फिलअप करना है और उसके बाद हमें यहाँ पर सबमिट कर देना है। सबमिट बटन पर क्लिक करने के बाद आप देख सकते हैं आपकी स्क्रीन में सबसे लो पर यहाँ पर शो हो रहा है your Aadhaar is already linked with UAN number. So guys, जिन लोगों का आधार कार्ड से यूएएन नंबर लिंक नहीं है उनका यहाँ पर आधार कार्ड लिंक हो जाएगा। वैसे तो ये यूएएन नंबर ऑलरेडी लिंक्ड है, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं क्या मैसेज शो हो रहा है। सो गाइज, आप इसी तरीके से अपना यूएएन नंबर जो है आधार कार्ड से लिंक करवा सकते हैं। आशा करता हूँ आपको ये वीडियो काफ़ी पसंद आई होगी और ये वीडियो काफ़ी हेल्पफुल रहेगी आप लोगों के लिए अगर अभी तक आपका यूएएन नंबर आधार कार्ड से लिंक नहीं है, क्योंकि आपको अपने पीएफ बैलेंस को जब विड्रॉल कराना है तो ये प्रोसेस होना बहुत ज़रूरी है। तो दोस्तों अपने दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि वो भी इसी तरह के इम्पोर्टेंट अपडेट ले सकें। तो दोस्तों मिलते हैं तब तक आपको नए वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।